नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल के OXIINC digital era में मैं M.I.BHUSHAN आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं जो वीडियो लेकर के आया हूं उसे आप पूरा देखिएगा, बिना देखे कहीं मत जाइएगा, क्योंकि आपको पता है कि मैं टॉपिक टू टॉपिक बात करता हूं, बिना टॉपिक से हट करके कोई भी बात मैं नहीं करता हूं। तो चलिए चलते हैं स्लाइड के ऊपर।
आज वीडियो की शुरुआत मैंने एक छोटे से शुभ विचार से स्टार्ट किया है। हमेशा याद रखना, बेहतरीन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। इस मैसेज को आप समझ गए होंगे। आज वीडियो के अंदर आपको बहुत सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है, खास करके पेमेंट से संबंधित। जैसा कि आप लोगों का हमेशा से मैंने कमेंट देखा है, उसमें से कुछ सिलेक्टेड कमेंट को मैंने पिक किया है और उनके ही प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करूंगा कि कब कब, कैसे कैसे और किस मोड में आपको पेमेंट आने वाला है और किस तरीके से आपको पेमेंट रिक्वेस्ट लगाना है। ठीक है, देखिए इनका कहना है, दिनेश कुमार जी हैं, इनका कहना है कि मेरा 8 अगस्त का पेमेंट अभी नहीं आया है। <clears throat> चलिए ठीक है, इस पूरे वीडियो को देखिए, पेमेंट स्टार्ट हो चुका है, बहुत जल्द सबके पास पेमेंट क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब देखिए इनका एक पेमेंट क्या, इनका क्या रिक्वेस्ट है कि सर मेरा जो 20 सितंबर को पैसा पे आउट रिक्वेस्ट लगाया था वो पैसा 30 सितंबर को आ गया है, लेकिन चेक करने पर भी पेंडिंग है। तो दोस्तों इनके कमेंट पढ़ने से मुझे इतना तो समझ में आ गया कि पेमेंट आना स्टार्ट हो चुका है। देखिए यहाँ पे इन्होंने रिक्वेस्ट लगाई थी और इनको 30 सितंबर यानी कि एक दिन पहले इनको पैसा आ चुका है। अब देखिए शिकायतें तो रहेगी, जब तक आपकी पूरी ज़िंदगी है तब तक शिकायतें रहेगी। एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, आप अगर मुफ्त में सड़क के किनारे मिठाई भी बांट रहे होंगे ना, तब भी आप हर किसी को खुश नहीं कर सकते। मैं, मेरा कहने का मतलब क्या है कि अगर सड़क के किनारे आप मिठाई भी बांट रहे हैं ना, तब भी आप हर किसी को खुश नहीं कर सकते। कोई एक ऐसा बंदा होगा जो आपको गाली देगा कि सबको दिया मेरे को छोड़ दिया। इसलिए हर किसी को हर चीज़ की जवाब नहीं दिया जा सकता। आप लोग कुछ समझिए, बहुत सारा क्वेश्चन ऐसा होता होगा जो इसी में जवाब आपको मिल जाता होगा, तो उससे कोरिलेट कर लिया कीजिए। देखिए इनका क्या है कि अब जब मैं बैंक विड्रॉल लगा रहा हूं तो बैंक विड्रॉल नहीं लग रहा है। ठीक है, मैं आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व करता हूं। <clears throat> देखिए इनका क्वेश्चन क्या है, मैं इस कमेंट को लेकर के मैं बहुत ज़्यादा अचंभित था। ये कह रहे हैं कि अरे भाई पागल हो क्या, भूषण जी OXIINC का सीएमडी हैं क्या, वो एक यूट्यूबर हैं, उनसे बहुत मेहनत कर रहे हैं जानकारी निकालने के लिए, आप लोग सॉरी पागलों की तरह एक बात बार बार मत पूछे। देखिए इनका कहने का मतलब है कि M.I.BHUSHAN कोई सीएमडी नहीं है OXIINC का। इतना क्वेश्चन आप लोगों का आता है, मैं हर क्वेश्चन का रिप्लाई करता हूं। उसी में से एक कोई ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने उसी के क्वेश्चन का रिप्लाई दिया है कि रियल में वो कोई सीएमडी नहीं है और मैं सीएमडी नहीं हूं, मैं आपके प्यार की वजह से यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूं, मैं एक यूट्यूबर हूं, ठीक है, और ई पैनलिस्ट हूं। इनका कहना है कि मेरे टीम में 20 सितंबर को जो विड्रॉल किया था उसका क्रेडिट हो गया है। देखिए ये डीडीसी लिप्सा है, ये डीडीसी है। देखिए जब डीडीसी है, इनके टीम में पैसा आ गया तो क्या आपको नहीं आएगा? शांति से रखिए। मेरा वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि इस वीडियो को देखने के बाद, सुनने के बाद आपके अंदर एक संतोष पैदा हो जाए कि हाँ भैया पेमेंट आना स्टार्ट हो चुका है। देखिए पेमेंट किस मोड में आ रहा है, देखिए यहाँ स्टार्ट हो गया है। अब मैं इसी का एक कटिंग मैंने लिया है जिसे थोड़ा सा बड़ा कर दिया। देखिए 30 तारीख को पेमेंट स्टार्ट हुआ है, 30/9/2020 को कंपनी के पूरी ब्यौरा के साथ पेमेंट स्टार्ट हुआ है। अच्छा एक चीज बताइए, इसको जानते हैं? इसको इसको बोलते हैं ओखली, और ये जो बगल में है ना इसको बोलते हैं मूसल। इसको बोलते हैं ओखली और इसको बोलते हैं मूसल। और अब जो नया तरीके का ओखली आया है ऐसा रहता है और मूसल ऐसा रहता है। अब आप बताइएगा कि इस वीडियो में ओखली और मूसल का क्या रोल आ गया भाई? तो ओखली और मूसल का रोल इसलिए आया कि भैया जब ओखली में सर डाल दिए हो तो मूसल से क्या डरना। मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि जब पेमेंट रिक्वेस्ट लगा दिया, पेमेंट प्रोसेस पे है, पेमेंट आएगा ही आएगा। जब OXIINC में आईडी लग गई, सब कुछ रिस्क ले ही लिया, सब कुछ कर ही रहे हो, तो फिर इतना घबराने और डरने की क्या जरूरत। एक बहुत पुरानी कहावत है कि ओखली में जब सर डाल दिया ना तो मूसल से इंसान को नहीं डरना चाहिए कि सर फूटेगा या नाक टूटेगा, अरे जो होगा देखा जाएगा। अब देखिए, अब हम चलते हैं मुद्दे की बात पे। बात यह है कि हर महीने को किस किस तारीख को कैसे आपको पेमेंट रिक्वेस्ट लगाना है, इसको लेकर के बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है। मेरे टेलीग्राम चैनल पे ही बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन है। आप मेरे अबाउट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप हमसे जुड़ सकते हैं। देखिए हर महीने के एक तारीख से लेकर 20 तारीख तक बैंक पेमेंट रिक्वेस्ट कर सकते हैं। 21 से लेकर के 30 तक पेमेंट प्रोसेस और डेटा वेरिफिकेशन होगा, इसलिए बैंक रिक्वेस्ट बंद रहेगा। और 1 से लेकर के 7 तारीख के बीच सभी ई पैनलिस्ट के बैंक में पेमेंट क्रेडिट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो आपको पेमेंट लगाना है 1 से लेकर के 20 के बीच में।
इसके बाद 10 दिन तक पेमेंट आपका रिक्वेस्ट पे नहीं लगेगा, डेटा प्रोसेसिंग और वेरिफिकेशन में टाइम चला जाएगा। और सात एक तारीख से लेकर के सात तारीख के बीच में आपके बैंक में अकाउंट पे पैसा आ जाएगा। लेकिन नोट ध्यान रखिएगा, ध्यान ये आपको रखना है कि सोमवार को डिजिटल टास्क जो अपलोड होता है उसके वजह से आप पेमेंट रिक्वेस्ट नहीं लगा सकिएगा, बंद रहेगा। तो भैया संडे मंडे को बंद रहेगा, मंडे से लेकर के सैटरडे के बीच में एक से इक्कीस के बीच में बहुत सारा दिन आता है, कभी भी आप रिक्वेस्ट लगा सकते हैं। दूसरा प्रोसेस क्या है, तेईस तेरह सितंबर 2020 तक किए गए सभी पेमेंट रिक्वेस्ट को 30 दिन से 90 दिन के अंदर बैंक में क्रेडिट कर दिया जाएगा, जिससे 5000 से लेकर के 50,000 वाले पेमेंट लगभग 15 दिन में क्रेडिट होंगे, पंद्रह इक्यावन हजार से लेकर एक लाख वाले लगभग 30 दिन में और 45 दिन तीस से 45 दिन में और एक लाख से अधिक वाले को 60 से 90 दिन में। यानी कि देखिए घबराने की जरूरत नहीं है, जिनका पेमेंट 5000 से 50,000 के बीच में है उनको 15 दिन के अंदर में क्रेडिट हो जाएगा, जिनका 50 से 1 लाख तक का है उनका 45 से 30 दिन के अंदर में हो जाएगा और जिनका 1 लाख से ऊपर है 60 से 90 दिन के अंदर हो जाएगा। अब मत पूछिएगा कि पेमेंट कब कब लगाना है, पेमेंट कब कब आएगी, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोगों का जवाब मिल चुका होगा कि पेमेंट स्टार्ट है तो आ ही जाएगी। सुना भी देखा भी आपने कि सितंबर का मैंने 20 को लगाया था, 30 को मेरा आ गया, तो ऐसे हो चुका है। अब चलिए थोड़ा सा हम और एक नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। डिजिटल टास्क में किए गए इनकम को अपने बैंक खाते बल्क एके डीडीसी में महीना में एक बार विड्रॉल कर सकते हैं, जबकि बैंक विड्रॉल अनलिमिटेड है। क्या बोला गया कि बैंक विड्रॉल अनलिमिटेड है, लेकिन बल्क एके और डीडीसी में महीना में एक बार आप कर सकते हैं। इसके बाद है रेफरल से किए गए इनकम को अपने बैंक खाते से महीने में एक बार विड्रॉल किया जा सकता है, रेफरल से यानी matching bonus, team training bonus से जो आता है उसका, जबकि डीडीसी और बल्क एके से आप हफ्ता में एक बार विड्रॉल लगा सकते हैं। देखिए यहाँ महीना में दिया तो डीडीसी में एक हफ्ता में कर सकते हैं, सारे तरीके से फ्री कर रखा है, ठीक है। इसके बाद थोड़ा सा आप देखिए कि आपकी कुल डिजिटल मार्केटिंग के आय का 10% सालाना आपको एनपे वॉलेट पे जमा किया जाएगा, जिससे आप bm koin खरीद सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों बने रहिएगा मेरे साथ, मैं bm koin को लेकर के क्या परसेंटेज आने वाली है, कितना परसेंट पे कितना मिलने वाला है, कैसे लॉक में रखे, कैसे अनलॉक में रखे, इसके ऊपर भी वीडियो मैं बहुत जल्द बना दूंगा। तो आप कमेंट सेक्शन में जाइए और अब बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि जितने लोग डिमोटिवेट हो रहे हैं वो मोटिवेट हो सके कि हाँ अब आशा है कि पेमेंट आना स्टार्ट हो गया है तो पेमेंट आएगा भी। देखिए इससे बड़ा प्रमाण और क्या दे सकता हूं, मैं इसे नहीं जानता हूं ये व्यक्ति कौन है, कहां के हैं, लेकिन इन्होंने लिखा है कि 20 सितंबर को पैसा पे आउट रिक्वेस्ट लगाया था, वो 30 सितंबर को इनके अकाउंट पे क्रेडिट हो गया है। मैं इनसे ये भी नहीं बोल सकता कि भाई आप अपना स्क्रीनशॉट दे दो, क्योंकि ये यूट्यूब चैनल का कमेंट है तो वहाँ मैं इस तरीके से नहीं बोल सकता, ठीक है। लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इनसे भी मैं रिक्वेस्ट ले लूं, स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करूं, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ, कोई भी नया अपडेट आता है तो मैं अपने चैनल पे ज़रूर आपको बताता हूं। बाय बाय, टेक केयर। तब तक के लिए आप अपना ख्याल ज़रूर रखिएगा और पॉजिटिव डायरेक्शन में काम कीजिए, ठीक है।